Hello everyone, good morning all, welcome again to our Vidya Vihar family. So आज से जो है हम लोग एक नया सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं DAILY CURRENT AFFAIRS SHOW का, जो कि मोस्ट प्रोबेबली आपको आठ बजे के आसपास मिल जाएगा, बट आज फर्स्ट डे था इसलिए थोड़ा लेट हो रहा है, जिसमें हम लोग the Hindu, all India radio, PIB, इन सब जगहों से न्यूज को कलेक्ट करेंगे और यहाँ पे डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ उसके बैकग्राउंड को भी देखेंगे, उससे रिलेटेड न्यूज को भी देखेंगे। ये रेलेवेंट होगा आपके, चाहे आप UPSC कर रहे हो, PCS, SSC, BANKING, RAILWAY या कोई भी एग्जाम जिसमें current affairs की अहमियत है, सारे एग्जाम्स के लिए काफ़ी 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 इंपॉर्टेंट है। मोस्ट वीवीआई पार्ट होता है ये current affairs, ठीक है। तो current affairs में चलने से पहले, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग वोकैब का ऑलरेडी एक सेशन ला रहे हैं, वो इसके डायरेक्ट बाद आएगा, ठीक बाद इसके वो वोकैब का सेशन आएगा जो कि the Hindu के एडिटोरियल से रहता है। इसमें हम लोग सिर्फ करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे, ना कि सिर्फ the Hindu से करंट अफेयर्स रहेगा, all india radio, PIB, जितने भी गवर्नमेंट साइट रहते हैं वहां से भी जो जो आपको इन्फॉर्मेशन एग्जाम के लिए रेलेवेंट होंगे वो सारे इन्फॉर्मेशन को हम लोग एक जगह कलेक्ट करके यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो, चलिए तो फिर आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आपका सजेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगता है current affairs को प्रिपेयर करने में, खासकर एक से ज़्यादा मल्टीपल सोर्सेज से एक जगह गैदर करने में इन्फॉर्मेशन को। सो, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं कैसा लगा, और अगर अच्छा लग रहा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, कंटेंट को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे फैमिली के साथ जुड़ सकें, Vidya Vihar फैमिली में जुड़ सकें और वो लोग लाभ भी उठा सकें। तो सबसे पहले चलते हैं हमारे कोविड नाइन्टीन के अपडेट पे। आपको पता है यूएसए टॉप पे बना हुआ है, उसके बाद ब्राजील, उसके बाद इंडिया। ये चीज़ आप देख सकते हैं, न्यू केसेस कितना है 57,000, यानी कि यूएसए में 70,000, उसके बाद 57,000, यानी पर डे के केस इंक्रीमेंट के मामले में इंडिया सेकेंड नंबर पे चल रहा है और ऐसे ओवरऑल तो थर्ड नंबर पे है ही। अब इंडिया के अंदर चलते हैं, देखते हैं कितना केस है। आप लोग केस देख पा रहे हैं, इतना एक्टिव है, रिकवर्ड और डिसीज, मतलब कि जिनका डेथ हो चुका है। इंडिया में सबसे ज्यादा चल रहा है महाराष्ट्र में, जहां फोर लाख ट्वेंटी टू थाउजेंड यानी कि फोर लाख को क्रॉस कर चुका है। उसके बाद तमिलनाडु, आंध्रा, दिल्ली, कर्नाटका। ये एग्जाम के लिए रेलेवेंट नहीं है, बट फिर भी आपको इन्फॉर्मेशन रहना चाहिए कि क्या चल रहा है, कोरोना का क्या स्टेटस है। तो चलते हैं हम अपने current affairs की ओर। Current affairs जो है, जिस जो कि हम लोगों को इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो ये current affairs काफी इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लीजिए। कोर सेक्टर के बारे में हम लोग जानेंगे। उसके बाद थोड़ा सा रिलेवेंट है फिस्कल डेफिसिट, क्या होता है फिस्कल डेफिसिट वो जानेंगे। ये केंद्रीय विद्यालय के बारे में, चलिए इसको भी थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लिया जाएगा। साजद लोन, ये कि पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत जिसको जम्मू कश्मीर में, यानी कि जम्मू कश्मीर में उसके स्पेशल एक्ट स्टेटस को खत्म करने के बाद इन लोगों को होम डिटेंशन में जो रखा गया था इनको रिलीज कर दिया गया, यानी इनको रिलीज किया गया होम डिटेंशन से। अब ये हाउस अरेस्ट नहीं है, अब ये बाहर घूम सकते हैं। लेकिन अभी भी बाकी सारे पूर्व महमू पूर्व मुख्यमंत्री जो है महबूबा मुफ्ती, वो लोग अभी तक हाउस डिटेंशन में ही हैं। ये एक इंफॉर्मेशन है कि 38 लोगों ने शराब पिया और उस शराब के पीने से उन लोगों की जान चल गई। यहीं पर एक छोटा सा इंफॉर्मेशन ये भी है कि सैनिटाइजर को कई लोगों ने पी लिया है। अब ये क्यों पिया है इसको हम लोग आगे देखेंगे। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट नहीं है, बट फॉर एक नॉर्मल इंफॉर्मेशन के लिए ये रिलेवेंट है। और ये तो आपको पता है ये क्या चल रहा है अभी राजस्थान में सचिन पायलट और गहलोत सरकार के बीच में। तो राजीव रा, सॉरी राहुल गांधी का हमेशा से ये रहा है कि जब भी कुछ ऐसा इशू होता है तो वो क्या करते हैं, सारे एमएलए को लेके कहीं एक रिजॉर्ट में शिफ्ट हो जाते हैं या फिर होटल में शिफ्ट हो जाते हैं, जो कि भाजपा उनके एमएलए को खरीद ना सके। वही इस बार फिर से हुआ है। चलिए देखते हैं, अपने एक्सप्लेनेशन की ओर बढ़ते हैं। हमारा जो सबसे पहला है और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कोर सेक्टर। क्या होता है ये कोर सेक्टर और इसका आउटपुट जो है श्रिंक कर रहा है 15% इन जून। आपको पता है सिर्फ कोर सेक्टर ही नहीं, चाहे दुनिया में जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है सारी श्रिंक कर रही है, सारी डिक्रीज हो रही है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए आउटपुट जो है 8 कोर इंडस्ट्रीज का वो श्रिंक हो गया स्ट्रेट जून में, जून 2020 में ये अचानक से श्रिंक हो गया। हाँ, फिर नहीं, फिर भी क्या था, पहले जो ये श्रिंक हो रहा था 22% से हो रहा था, बट अब थोड़ा सा इंक्रीमेंट हुआ और ये श्रिंक हुआ है 15% पे, यानी कि फिर भी 7% का थोड़ा सा इंक्रीमेंट हुआ है, थोड़ा सा रिकवरी हुआ है अगर आप मई से इसको कंपेयर करेंगे तो। अब चलिए देखते हैं कि कोर सेक्टर क्या क्या है, पहले वो देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग इस न्यूज को क्लियर करेंगे। ये है मेरे सारे कोर सेक्टर, 1 2 3 4 5 6 7 8, यानी कि ये 8 कोर सेक्टर हैं, जिसमें से सबसे ज्यादा वेटेज मेरा किसका है, पेट्रोलियम एंड रिफाइनरी प्रोडक्शन का। आपको पता होगा पेट्रोलियम एंड रिफाइनरी प्रोडक्शन का सबसे ज्यादा वेटेज होना भी चाहिए। उसके बाद दूसरा वेटेज सबसे ज्यादा है स्टील प्रोडक्शन का, सॉरी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का, फिर स्टील प्रोडक्शन का, उसके बाद कोल का, फिर क्रूड ऑयल, फिर natural gas production, cement production, fertiliser production. ये क्वेश्चन काफी एग्जाम में पूछा जा, जा चुका है कि कोर इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा वेटेज किसका रहता है, पेट्रोलियम एंड रिफाइनरी प्रोडक्ट में। और अगर आप आईआईपी की ओर जाएं, और आईआईपी क्या होता है, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, इसमें 40% वेटेज जो होता है टोटल हमारा कोर इंडस्ट्री का रहता है। ये आपके कंट्री में जितने भी चीज है, जितने भी इंडस्ट्री है, सारे इंडस्ट्री को मिलाकर इसमें लिया जाता है, 100% को पूरा किया जाता है। बट अगर सिर्फ कोर इंडस्ट्री को माने तो इसमें 40% जो इन्वॉल्वमेंट रहता है वो कोर इंडस्ट्री का रहता है। अगर पूरा एक्यूरेट जाए तो forty point twenty seven पर, forty point two seven percent I I P में आपका कोर इंडस्ट्री का रहता है। और इस कोर इंडस्ट्री में भी सबसे ज्यादा वेटेज जो रहता है वो हमारा रहता है पेट्रोलियम का। ये थोड़ा सा ऑर्डर याद रखिएगा, सबसे ज्यादा वेटेज किसका रहता है, ठीक है, इसमें कंफ्यूज ना हो।
अब आते हैं हमारे न्यूज के ऊपर फिर से कि न्यूज में क्या क्या बढ़ रहा है और क्या क्या घट रहा है। रिफाइनरी स्क्वीज यानी रिफाइनरी जो है वो घटते जा रहा है। अब चलिए देखते हैं। Of the eight core sectors, the fertilizer industry was the only one which saw actual growth in June. यानी कि जून में इकलौता सेक्टर जो है फर्टिलाइजर जो कि 4.2% से बढ़ा है, बाकी सारा जो है घटते जा रहा है। हालांकि मई 2020 में 7.5% से इंक्रीमेंट हो रहा था, बट अब जो है जून में 4.2% से हुआ है, यानी थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, बट फिर भी इकलौता कोर सेक्टर है जो कि बढ़ रहा है। और सबसे बुरा हाल आपको पता है किसका होना चाहिए या होता ही होगा, स्टील प्रोडक्शन। वर्कर्स अवेलेबल नहीं है, लोग कार और कुछ खरीद नहीं रहे हैं, तो फिर स्टील का जो आपका ट्रेड है, स्टील का व्यापार जो है वो आपका गिरना ही है। और इसमें हुआ है 33% का ड्रॉप। आप सोच सकते हैं कितने लोगों ने अपना जॉब खोया होगा इस 33% ड्रॉप के कारण। सीमेंट प्रोडक्शन भी ऑलमोस्ट 7% गिर चुका है। और उसके बाद एनर्जी सेक्टर भी निगेटिव ग्रोथ शो कर रहा है, कोल प्रोडक्शन भी फॉल हो रहा है। मतलब आपका एक भी सेक्टर ऊंचाई पे नहीं है। आप अगर छोड़ दे किसको, फर्टिलाइजर सेक्टर को, फर्टिलाइजर सेक्टर थोड़ा सा सही चल रहा है क्योंकि आपको पता है मानसून का टाइम है, खेती लोग ज्यादा कर रहे हैं, फर्टिलाइजर का जरूरत होगा, इसलिए फर्टिलाइजर सेक्टर थोड़ा सा ग्रोथ पे है। बस एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इतना याद रखना है कि वेटेज किसका किसमें है। आईआईएपी में कोर इंडस्ट्री का कितना वेटेज है, 40.27%, और अभी जो है लॉकडाउन के टाइम में एकलौता सेक्टर कौन सा इंक्रीमेंट पे चल रहा है, वो है फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर सेक्टर पे ही एकलौता प्रॉफिट हो रहा है जो कि थोड़ा सा अच्छे से ये काम कर रहा है, जो आउटपुट थोड़ा अच्छा दे रहा है, 4.2% से ये अप हो रहा है। ठीक है, चलते हैं अपने थर्ड न्यूज की ओर। LG Baijal rejects government proposal to open hotel. क्योंकि दिल्ली की स्थिति पता है आप लोगों को कितनी खराब है, तो दिल्ली सरकार ने एक प्रपोजल रखा था एलजी के सामने या सेंट्रल गवर्नमेंट के सामने कि होटल को खोल दिया जाए जो कि इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़े, लोगों की हालत थोड़ी सी ठीक हो, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में भी थोड़ी सी राहत दी जाए। लेकिन एलजी ने इस प्रस्ताव को नामंजूर कर दिया। एलजी ने बोला कि ऐसा नहीं हो सकता। और आपको पता है सीएम और एलजी यूनियन टेरिटरीज में ये लफड़ा हमेशा चलते ही रहता है। और खासकर अगर आप दिल्ली की बात करो तो सीएम अरविंद केजरीवाल और एलजी यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर बैजल के बीच हमेशा टकराव चलते रहता है, चाहे एक या दूसरे इशू को लेकर। ठीक है, हाँ, बट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा मेंशन है कि अगर सीएम और एलजी के बीच कभी टकराव हो तो एलजी को जो काम करना है वो सीएम के ऑर्डर पे करना है, यानी सीएम के सजेशन पे करना है। क्यों? क्योंकि सीएम जो है पब्लिक के द्वारा चुन कर आते हैं, एलजी को पब्लिक के द्वारा नहीं चुना जाता, वो इलेक्टेड होते हैं।
चलिए देखते हैं, अब चलते हैं अपने थर्ड न्यूज की ओर। Fiscal deficit touches 83% of full year target. अभी ये न्यूज रेलिवेंट नहीं है क्योंकि फिस्कल डेफिसिट ऑलरेडी जब आपका बजट स्पीच आएगा तो उसमें बताया जाएगा कि इस ईयर का फिस्कल डेफिसिट क्या है। बट मैंने ये इसलिए ले लिया क्योंकि फिस्कल डेफिसिट के बारे में आपको जानना चाहिए कि फिस्कल डेफिसिट होता क्या है। फिस्कल डेफिसिट होता है the difference between total revenue and total expenditure, यानी कि आप आपका रेवेन्यू है टोटल एक्स रुपया और आप खर्च कर रहे हो वाई रुपया, तो इसी के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको हम लोग बोलते हैं फिस्कल डेफिसिट, ठीक है। और हाँ, it is an indication of the total borrowing needed by the government, यानी कि आपका जो खर्च ज्यादा हो रहा है, आपका इनकम तो कम है, खर्च ज्यादा हो रहा है, आप क्या करोगे, किसी से पैसे लोगे, उसी को जो बोलते हैं ये टोटल बोरोइंग बोलते हैं नीडेड बाय द गवर्नमेंट। इसी को हम लोग फिस्कल डेफिसिट बोलते हैं कि कितने पैसे की जरूरत है, गवर्नमेंट कितने पैसे दूसरे से लेके उसको मैनेज कर सकती है, यानी टोटल रेवेन्यू को और टोटल एक्सपेंडिचर को वो मैनेज कर सकती है, एक जगह बना सकती है। चलिए प्रीवियस ईयर का देख लेते हैं फिस्कल डेफिसिट। ये काफी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये काफी क्या अभी जितने सारे एग्जाम होंगे प्रीवियस ईयर का फिस्कल डेफिसिट ही पूछा जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी 2020 2021 का फिस्कल डेफिसिट नहीं आया है, यानी 2019 और 2020 का फाइनेंशियल ईयर का फिस्कल डेफिसिट था मेरा 3.8% और 2020 2021 का एक्सपेक्ट किया जा रहा था, टारगेट किया जाता था 3.5%, जो कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी के द्वारा बताया गया था यूनियन बजट स्पीच में। बट इसकी आशंका काफी कम लग रही है। अभी आप देख रहे हो कि 83% का ऑलरेडी टारगेट टच कर चुका है और अभी बाकी के लगभग सेवन टू एट मंथ ऑलरेडी बचे हुए हैं, तो सोच सकते हैं आपका फिस्कल डेफिसिट कितना ज्यादा जाने का चांस है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है, the centre's total expenditure for the quarter was rupees 8.15 crore, almost 27% of budget estimate for the report published by Controller General of, of Accounts on Friday. यानी कि 27% जो बजट एस्टिमेट है वो ऑलरेडी बस बचा हुआ है, 83% जो है वो ऑलरेडी टच कर चुका है हमारे फिस्कल डेफिसिट का, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की ओर, जो कि हमारा केंद्रीय विद्यालय। काफी लोग केवीएस की तैयारी कर रहे होंगे और हाँ, केवीएस की तैयारी के लिए भी मैं बता दे रहा हूँ कि एग्जाम काफी रेलिवेंट है। चाहे आप कोई भी एग्जाम दो, केवीएस दो या फिर SSC दो, BANKING दो, RAILWAY दो, ये current affairs काफी रेलिवेंट है। और हाँ, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और अपने lecture को कंटिन्यू करें, और अगर शेयर कर सकते हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। जल्द ही हम इसको लाइव लेके आएंगे। आपको पता है न्यू एजुकेशन पॉलिसी लाई गई है, ऑलमोस्ट 34 ईयर 36 ईयर के बाद ये पॉलिसी में चेंज किया गया है। उसमें एक चेंज ऐसा है कि क्लास 5 या फिर क्लास एट, इसमें थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया गया है कि बच्चों को आप लोकल लैंग्वेज में पढ़ा सकते हैं, यानी कि जो आपका घर का लैंग्वेज है, जो आपके इलाके का लैंग्वेज है। बट केंद्रीय विद्यालय ने इसको मानने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि केंद्रीय विद्यालय ने कहा कि केंद्रीय विद्यालय में सिर्फ एक स्टेट के बच्चे नहीं पढ़ते हैं, वहां पे जम्मू कश्मीर से बच्चे आते हैं, साउथ से बच्चे आते हैं, नॉर्थ ईस्ट से बच्चे आते हैं, वेस्टर्न इंडिया से बच्चे आते हैं, यानी कि ऑल ओवर द इंडिया से पूरा जियोग्राफिक लोकेशन से बच्चे आते हैं। उन लोगों को अगर सिर्फ एक लोकल लैंग्वेज में पढ़ाया जाए जहाँ पे वो स्कूल अवस्थित है तो वो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम करेगा। इसलिए उन लोगों ने बोला कि वो लोग इंग्लिश ही अपना मीडियम रखेंगे, वो लोग अपने मीडियम को चेंज नहीं करेंगे। और इसके तरफ से गवर्नमेंट ने भी कुछ खराब नहीं बोला, गवर्नमेंट भी इसको मानने के लिए तैयार है। जैसे हमारे एजुकेशनल मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशांक से जब ये पूछा गया तो उन्होंने बोला कि इस एजुकेशन पॉलिसी की यही एक खासियत है कि ये काफी फ्लेक्सिबल है, यानी कि इसको आप चेंज कर सकते हो, आप अपने हिसाब से उसको रिलैक्स कर सकते हो, जैसे कि केंद्रीय विद्यालय ने किया है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की ओर। नेक्स्ट न्यूज भी ज्यादा न्यूज के हिसाब से रेलेवेंट नहीं है, बट इसमें एक आया है अस्मिता स्कीम, इसके हिसाब से रेलेवेंट है ये। गवर्नमेंट सरकार ने एक इसके सॉरी महाराष्ट्र सरकार ने अस्मिता नाम की एक स्कीम चलाई हुई, और ये स्कीम क्या है चलिए देखते हैं ये स्कीम क्या है। अंडर अस्मिता योजना ऑफ गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अस्मिता योजना कहाँ के गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जाता है? ये चलाया जाता है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा। आपको ऑप्शन दे दिया जाएगा राजस्थान, पंजाब और भी दो तीन राज्य दे दिए जाएंगे, बट ये अस्मिता योजना महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जाता है। और हाँ, आज का लेक्चर ध्यान से सुनिए, क्यों? क्योंकि इससे रिलेटेड कल हम पांच क्वेश्चन को स्टार्टिंग में डिस्कस करेंगे, उसके बाद फिर कल के current affairs को देखेंगे। इसके तहत क्या है कि जिला परिषद स्कूल के जो लड़कियां हैं उनको सैनिटरी नैपकिन का पैकेट दिया जाएगा सिर्फ रुपीज फाइव में, और रूरल वोमेन को यानी गांव की महिलाओं को दिया जाएगा ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी नाइन रुपीज में। काफी सब्सिडाइज रेट है, बाकी के पैसे जो है वो गवर्नमेंट भरेगी, बस लड़कियों को रुपीज फाइव रुपीज ही देने होंगे सैनिटरी नैपकिन के लिए। इस स्कीम के तहत सारी लड़कियों को एक अस्मिता कार्ड दिया जाएगा, और जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के तहत उन्हें, सेल्फ हेल्प ग्रुप आप लोगों को पता है लोग खुद से एक ग्रुप बनाते हैं एक दूसरे की मदद करने के लिए, जिसको थोड़ा सा गवर्नमेंट का सपोर्ट रहता है, वो सेल्फ हेल्प ग्रुप की तरह इन लोगों को वो नैपकिन, सैनिटरी नैपकिन पहुंचाई जाएगी। और ये मेक श्योर किया जाएगा कि उन लोगों को कुछ किसी तरह का प्रॉब्लम ना हो, उन लोगों में थोड़ा जागरूकता भी प्रदान किया जाए। और वो ये सब काम, काम कौन करेगा? वो एसएचजी करेगी, यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप करेगी। ये न्यूज में यही है, बाकी इस न्यूज में कुछ और नहीं है आपके एग्जाम के लिए। और हाँ, जब हम लोग यहाँ महाराष्ट्र को देख रहे हैं तो चलिए महाराष्ट्र को मैप में देख लेते हैं कि महाराष्ट्र हमारा कहाँ पे है। ठीक है, चलिए महाराष्ट्र कहाँ है देखिए, तो ये रहा हमारा महाराष्ट्र, कैपिटल इसकी मुंबई, आप लोगों को पता होगी। हाँ, मैं ये इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आप लोगों को अगर मैप का आइडिया रहेगा ना, आप लोग काफी सारे आंसर को खुद दे सकते हो बिना किसी के हेल्प के।
अगर हम महाराष्ट्र को देखें तो इनकी इसकी नेबरिंग स्टेट को देख लेते हैं, ठीक है। फर्स्ट कौन है? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटका, गोवा, गुजरात। और यूनियन टेरिटरीज को देखें तो दमन, दादर एंड नागर हवेली एंड दमन एंड दीव। यानी कि अगर स्टेट देखें तो कितने स्टेट के साथ ये अपनी बाउंड्री टच करती है? One two three four five six state के साथ और वन यूटी के साथ ये अपनी बाउंड्री शेयर करती है। अगर एरिया के रैंक में देखें तो इंडिया में इसका रैंक है तीसरा, और अगर पॉपुलेशन रैंक पर देखें तो सेकंड। पॉपुलेशन में फर्स्ट कौन है आपको पता होना चाहिए, यूपी। एरिया में फर्स्ट कौन है? राजस्थान, सेकंड एमपी और थर्ड हो गया हमारा महाराष्ट्र। लैंग्वेज क्या ऑफिशियल लैंग्वेज है? मराठी। चलिए थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं जो यहाँ पे नहीं भी लिखा हुआ है। इसका नेशनल बर्ड के बारे में जान लेते हैं क्योंकि काफी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। येलो फुटेड ग्रीन पिजन, ये यहाँ की नेशनल बर्ड है। नेशनल एनिमल भी देख लेते हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब काफ़ी रेलिवेंट है। ये सब ना सोचें कि ये सिर्फ महाराष्ट्र का जो तैयारी कर रहे हैं सिर्फ उनके लिए ही रेलिवेंट है। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो या SSC की तैयारी कर रहे हो, इवन कि बीपीएससी में भी अब ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने लगे। नेशनल एनिमल है जायंट स्क्वायरल। गवर्नर देख लेते हैं और सीएम देख लेते हैं, ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गवर्नर से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि गवर्नर और सीएम के बीच हमेशा टकरार चलते रहता है। सीएम बोलता है कि गवर्नर जो है सेंटर का एजेंट है, बट गवर्नर जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है। गवर्नर यहाँ के हैं भगत सिंह कोश्यारी और सीएम है, सीएम तो आप लोगों को सबको पता ही होगा, काफी टेंशन हुआ था यहाँ के भी चुनाव में, उद्धव ठाकरे। और गवर्नर है हमारे भगत सिंह कोश्यारी, ठीक है। तो ये महाराष्ट्र को आप लोगों ने देख लिया मैप में, अब आपको याद रहेगा महाराष्ट्र कहाँ है, उसके उससे नेबरिंग स्टेट कौन कौन सी है। एक साइड तो आपको पता है ये कोस्टल एरिया है जो कि अरेबियन सी में जाके खुलता है इसका। बाकी one two three four five, five और सिक्स तरीके राज्यों से ये चारों बगल से घिरा हुआ है। और एक न्यूज देखते हैं, pension for those jail during emergency scrapped, यानी कि ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है। 1975 के दौरान जो इमरजेंसी लागू हुआ था उसमें जिन लोगों को जेल में भेजा गया था उसको क्या किया जाता था ना, पेंशन दिया जाता था। लेकिन ये कोरोना के कारण स्थिति काफी खराब है। ये भी महाराष्ट्र का ही न्यूज है, ठीक है। कोरोना के कारण फाइनेंशियल कंडीशन महाराष्ट्र सरकार की इतनी खराब है कि अब वो बोल दिए कि भाई अब हम लोग पेंशन नहीं दे पाएंगे, यानी पेंशन देने के लायक वो लोग नहीं रहे। और ये स्कीम को लॉन्च कब किया गया था? स्कीम को लॉन्च किया गया था 2018 में, जिसके अंदर 3000 बेनिफिशियरी यानी तीन, थ्री थाउजेंड उन लोगों को जिनको कि इमरजेंसी के टाइम पे जेल भेजा गया था, पर मंथ दस हजार रुपये दिए जाते थे। और ये किस एक्ट के तहत किया जाता था? मीसा एक्ट के तहत।
अब ये मीसा एक्ट क्या है, हम लोग चलिए देखते हैं कि मीसा एक्ट क्या है, उसके बाद फिर से आते हैं lecture पे। मीसा को बोला जाता है maintenance of internal security act. ये जो है ना एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल लॉ है और ये कंट्रोवर्शियल लॉ 1971 के टाइम पे दिया गया था। और ये देने का सबसे बड़ा रीजन कौन थी? हमारी उस टाइम के भूतपूर्व प्राइम मिनिस्टर मिस इंदिरा गांधी। उन्होंने क्या किया था ना कि मीसा एक्ट लाया था, जिस एक्ट के तहत वो अपने सरकार को काफी पावर दे दी थी, ब्रॉड पावर दे दी थी, indefinite preventive detention of individual, यानी कि किसी को भी कितने भी समय तक वो बांध कर रख सकती थी, किसी भी प्रॉपर्टी को सीज कर सकती थी बिना वारंट के साथ, कभी भी सर्च वारंट जारी कर सकती थी, किसी से भी फोन नेटवर्क को वो टैप कर सकती थी। यानी कि ये सारे जो पावर थे आपके फ्रीडम ऑफ स्पीच का, freedom of right, sorry right of life को, यानी कि आपके जितने फंडामेंटल राइट है सारे फंडामेंटल राइट को ऑलमोस्ट सीज कर दिया गया था उस टाइम पे। इसलिए ये बनाया गया था maintenance of internal security act Indira Gandhi government के टाइम पे। बट बट इसको 1971 में फिर स्क्रैप भी किया गया जब जनता पार्टी पावर में आई थी, लेकिन फिर भी 1971 से 1977 तक ये रहा। बीच में काफी बार इसमें अमेंडमेंट भी किया गया, बट फाइनली जाके 1977 में इसको स्क्रैप कर दिया गया था। ठीक है, ये न्यूज हमारा क्यों है? क्योंकि अभी कोरोना की स्थिति है, कोरोना के कारण पूरी वर्ल्ड जो है फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रही है। महाराष्ट्र सरकार ने बोला कि उनके पास पैसे नहीं है उन लोगों को देने के लिए जो कि इमरजेंसी के टाइम पे जेल में गए थे। और पता है इसके लिए सबसे बड़ा एक अच्छा रूल क्या था, आपको कोई भी प्रूफ करने की जरूरत नहीं है कि आप उस टाइम जेल गए थे या फिर नहीं गए थे, कोई डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है, कोई भी रिपोर्ट प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है, बस एक एफिडेविट दे देना है आपको ये कहते हुए कि आप इमरजेंसी के टाइम पे जेल गए थे और आप पेंशन के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। इसके लिए अराउंड 40 करोड़ रुपया पर ईयर महाराष्ट्र सरकार दे रही थी, इसलिए तो महाराष्ट्र सरकार ने ये बंद किया है। चलिए, आपने देखा मीसा एक्ट क्या होता है। अब चलिए, ये एक थोड़ा सा आप लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए मैंने ये दिया है। 14 die after consuming hand sanitizer in two Andhra Pradesh hot spots, यानी कि आंध्र प्रदेश हॉट स्पॉट, ऐसे भी हॉट स्पॉट जो है कंटेनमेंट जोन माना जाता है, यानी कि वहां पे सब कुछ बंद हो, शराब वराब सब बंद हो। तो 14 लोगों ने शराब की जगह या तो सॉफ्ट ड्रिंक में या फिर पानी में सैनिटाइजर को मिला के पी लिया और काफी लोगों की जान चल गई। आप देख सकते हैं ये लिस्ट 14 तक पहुंच गया। जब एक लोग से पूछा गया कि ऐसा उसने क्यों किया, तो वो बोला कि वो लोग शराब के इतने आदी हो चुके थे और लॉकडाउन की वजह से उन्हें शराब मिल नहीं रहा था, तो वो लोग रह ही नहीं पा रहे थे। वो लोग बिना शराब के जिंदा रहना उन लोगों का मुश्किल था, इसलिए उन लोगों ने क्या किया, सैनिटाइजर को ही ट्राई किया। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट उसमें बोलती है ना कि उसमें अल्कोहल रहता है, अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर को आप लोग यूज कर सकते हैं हाथ की सफाई के लिए। तो उन लोगों ने उस सैनिटाइजर को ही सॉफ्ट ड्रिंक में मिला के या फिर प्लेन पानी में मिलाकर पी लिया, जिसके कारण से उन लोगों की मौत हो गई। सो, ऐसी गलती कोई ना करें कि उसमें अल्कोहल रहता है, क्योंकि उसके जब इंग्रेडिएंट्स को आप देखोगे तो उसमें अल्कोहल भी लिखा रहता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि उसको आप दारू मानकर, बियर मानकर, वाइन मानकर उसको पी जाएं। आप देख पा रहे हैं कितने लोगों की जान जा चुकी है। चलिए देखते हैं, ban on international flight flight extended till August 31, यानी अगस्त 31 तक कोई भी एविएशन सेक्टर काम नहीं करेगा। एविएशन सेक्टर, हाँ लोकल एविएशन सेक्टर काम करेगा, बस इंटरनेशनल फ्लाइट नहीं जाएगी, इंटरनेशनल फ्लाइट सारी बंद रहेगी। बट फिर भी फाइव नेशन के साथ ये ऑपरेशनल रहेगी। और वो पांच कंट्री कौन कौन सी है? USA, France, Germany, UAE and Kuwait. ये दोनों कंट्रियां जो, ये पांच कंट्री और इंडिया जो है अपने एक क्या बोलते हैं उसको बायलैटरल एग्रीमेंट है कि अपने एयरलाइंस को ये यूएसए से इंडिया आने में, फिर इंडिया से यूएसए जाने में सपोर्ट करेंगी। But limited number of non stop flight होना चाहिए, यानी फ्लाइट कहीं और तीसरे जगह नहीं रुकना चाहिए। इंडिया से निकले तो सीधा यूएसए, यूएसए से निकले तो सीधा इंडिया। इसी तरह से ये सारा एग्रीमेंट जो आपके पांच कंट्री के साथ है, वो कंट्री कौन कौन सी? USA, France, Germany, UAE and Kuwait. और ये किया जा रहा है वंदे भारत मिशन के तहत। वंदे भारत मिशन के बारे में आप लोगों को पता होगा, चलिए नहीं पता है तो देख लेते हैं वंदे भारत मिशन क्या है। The Indian government started the Vande Bharat mission on May six, six मई को वंदे भारत मिशन का इनॉग्रेशन किया गया था या फिर इनिशिएट किया गया था, स्टार्ट किया गया था, जिसके तहत एयर इंडिया, चाहे आप कितना भी डिसइन्वेस्टमेंट कर लो एयर इंडिया को, उसको बेचने की कोशिश करो, लेकिन जब भी भारत सरकार को जरूरत पड़ती है तो सबसे ज्यादा काम एयर इंडिया ही आता है। और बहुत सारे प्राइवेट इंडियन कैरियर्स जो है वो क्या करते थे कि बाहर जो विदेशों में भारतीय जो फंसे हुए हैं उन भारतीयों को इंडिया वापस लाने का काम करते थे। इसी मिशन को वंदे भारत मिशन का नाम दिया गया, यानी कि विदेशों में फंसे हुए भारतीयों को वापस अपने देश लाने का मिशन, इसी को बोलते हैं हम लोग वंदे भारत मिशन, जो कि मई सिक्स टू थाउजेंड ट्वेंटी में स्टार्ट कर दिया गया। अभी उसका फेज फिफ्थ चल रहा है, ठीक है। आई होप कि ये भी न्यूज क्लियर होगा। और ये ऐसा क्यों किया गया? पेंडेमिक को देखते हुए, कोविड को देखते हुए लोग काफी देशों में फंसे हुए हैं। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट न्यूज की ओर। भूटान के राजा ने असम चीफ मिनिस्टर को थैंक बोला है। क्यों? क्योंकि वो एसेंशियल कमोडिटीज के व्हीकल को, मूवमेंट को अलाउ कर दिया। असम ने बोला था कि वहां से कोई भी मूवमेंट नहीं होगा, बट भूटान के सरकार के रिक्वेस्ट पे असम ने ये अलाउ कर दिया कि एसेंशियल कमोडिटीज का मूवमेंट हो सकता है, तो इसलिए भूटान के किंग ने असम के चीफ मिनिस्टर को थैंक्स बोला है।
तो चलिए देख लेते हैं, जब भूटान आ गया, असम आ गया, तो दोनों को देख ही लेते हैं मैप में कहाँ पे है भूटान मेरा है, कहाँ पे है असम। चलिए देख सकते हैं एक छोटा सा सैंडविच टाइप का ये कंट्री है, जैसे नेपाल एक सैंडविच है ना, उसी तरह भूटान एक सैंडविच है इंडिया और तिब्बत के बीच में। नेपाल को भी देख सकते हैं इंडिया तिब्बत के बीच में, भूटान भी इंडिया तिब्बत के बीच में एक सैंडविच टाइप का है। असम जो है उससे एकदम सटी हुई कंट्री है। आपको पता है भूटान और इंडिया का रिलेशन जो है ना, बोलता है बड़ा भाई छोटे भाई की तरह है, हमेशा एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए ये दोनों एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ते हैं। भूटान से सटे हुए हैं हमारे इंडिया के कौन कौन से स्टेट, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, वेस्ट बंगाल भी थोड़ा सटा हुआ है और असम। आप मैप से देख सकते हैं, ये हो गया हमारा असम, ये हो गया हमारा भूटान। इसलिए मैं मैप दिखा दे रहा हूँ, थोड़ा सा आप लोगों को क्लियरेंस मिल जाएगा, थोड़ा सा टॉपिक जो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आपको यहाँ पे दिया है कि एसेंशियल कमोडिटीज का मूवमेंट, मूवमेंट तो तभी हो सकता है ना जब कोई नेबरिंग देश हो। तो असम से नेबरिंग देश है भूटान, इसलिए एसेंशियल कमोडिटीज का मूवमेंट यहाँ पे आसानी से हो सकता है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की ओर। ये है पेज नंबर 11 का news. Indian bid for airport too high Dhaka. ये चलिए इसको हम लोग डिस्कस करते हैं आगे, ठीक है। ये देखिए, pregnant women aged must gets lower berth high court. ये महाराष्ट्र सॉरी मध्य प्रदेश की सरकार ने RAILWAY से रिक्वेस्ट की है। RAILWAY को या तो आप बोल सकते हैं कि उन्हें बोला गया है कि वीवीआईपी को, जो कि वीवीआईपी लोग रहते थे, वो अचानक से रिक्वेस्ट कर देते कि हमें लोअर बर्थ दिया जाए, क्योंकि वो लोग काफी ऑफिसर रैंक के लोग रहते थे, काफी वीवीआईपी लोग रहते थे, तो उनके रिक्वेस्ट को माना जाता था। बट मध्य प्रदेश की सरकार ने ये रिक्वेस्ट किया कि चाहे वो कितना भी बड़ा वीआईपी हो, बट अगर एक प्रेग्नेंट वोमेन हो और कोई एक बूढ़े बुजुर्ग हो जो कि एज्ड हैं, अगर वो लोग लोअर बर्थ का रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो उन लोगों के रिक्वेस्ट को पहले माना जाएगा। अगर इसके बाद सीट बचता है तो ही वीवीआईपी को दिया जाएगा। यानी वीवीआईपी को प्रेग्नेंट वोमेन और एज्ड से प्रेफरेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि प्रेग्नेंट वोमेन का कंडीशन सबसे ज्यादा नाजुक होता है, उन्हें सबसे ज्यादा अच्छे से रखने की जरूरत होती है, इसलिए उन्हें सबसे पहले लोअर बर्थ दिया जाए। अगर कोई वीवीआईपी का कंडीशन, हेल्थ कंडीशन खराब हो तो फिर उन्हें लोअर बर्थ दिया जा सकता है। No words from UK on Mallya case. Enforcement directorate ने कहा है कि माल्या के केस को लेकर यूके की तरफ से कोई भी जवाब नहीं आ रहा। यूके ने बोला था कि उन्हें इंडिया की ओर रवाना किया जाएगा, बट अभी तक इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने ये सूचना दी है कि यूके की तरफ से कोई न्यूज नहीं आया कि वो कब से माल्या को यहाँ भेज रहे हैं या फिर क्या लीगल एंटिटीज बची हुई है। एक बार बीच में कांटेक्ट हुआ था, बोला गया था कि कुछ लोकल लीगल एंटिटीज बची हुई है, उसको पूरा करने के बाद माल्या को इंडिया भेजा जाएगा, बट अभी तक ऐसा कुछ न्यूज नहीं आया है।
उसके बाद क्या है, let CBI take up Sushant case, Bihar deputy CM. ये पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में तो लोगों को फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन जहां जहां इंडियन है, जितने भी इंडियन है वो लोग सब लोग अब डिमांड कर रहे हैं सीबीआई जांच की, सुशांत सिंह राजपूत के केस की। लोग बहुत ज्यादा इमोशनली क्या बोल सकते हैं इसको, इनसे मिल चुके हैं, इमोशनली जो है जुड़ चुके हैं इस केस से। इवन मैं भी काफी जुड़ा हुआ हूँ, इनफैक्ट ये बिहार के हैं, मैं भी बिहार का हूँ, तो हम लोग काफी एक दूसरे के साथ एक होता है ना, एक रिलेशन बन जाता है, चाहे वो इस दुनिया में रहे या ना रहे, लेकिन फिर भी लोग काफी जुड़े हुए हैं सुशांत सिंह राजपूत के आप मर्डर बोलो या फिर अभी तक तो सुसाइड ही है, अभी तक मर्डर प्रूफ नहीं हुआ, लेकिन इससे काफी जुड़े हुए हैं। और काफी लोग, काफी पॉलिटिशियन अब इसमें इन्वॉल्व हो गए हैं, सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं। हालांकि महाराष्ट्र सरकार ने इसको मना कर दिया है, उन्होंने बोला है कि महाराष्ट्र पुलिस एफिशिएंट है इस केस के इन्वेस्टिगेशन के लिए, लेकिन फिर भी काफी पॉलिटिशियन ने डिमांड की है कि सीबीआई जांच स्टार्ट करनी चाहिए। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। आई होप कि बस जस्टिस मिले, that is the most most important part. जैसे भी मिले बस justice must be served. Indian bid for airport too high Dhaka. Bangladesh के फॉरेन मिनिस्टर जो ए के अब्दुल मोमेन, इनका कहना था कि आपको पता है, ये न्यूज आप लोगों ने पहले सुना होगा कि श्रीलंका में एक एयरपोर्ट टर्मिनल को बनाना था सियालहेट में, ये एक जगह है वहां पे एयरपोर्ट टर्मिनल को बनाना था बिल्डिंग का एयरपोर्ट। देखिए एक बार न्यूज को हम लोग फिर से देख लेते हैं। Bangladesh foreign minister A K Abdul Momen on Friday said that contract for building an airport terminal at Sylhet, यानी कि सियालेट में एयरपोर्ट टर्मिनल बनाने का जो कॉन्ट्रैक्ट था उसकी बिल्डिंग इंडिया की तरफ से भी गई थी, चाइना की तरफ से भी गई थी। देखते हैं इंडिया की तरफ से कौन गया था। Indian construction giant Larsen and Toubro यानी कि एल एंड टी, ये इंडिया की तरफ से थी, और चाइना की तरफ से थी बीजिंग अर्बन कंस्ट्रक्शन ग्रुप यानी बी you see ji. But वो जो कॉन्ट्रैक्ट गया है वो गया है आपका बी you see जी को, यानी कि बीजिंग अर्बन कंस्ट्रक्शन ग्रुप को। इंडिया का लार्सन एंड टॉब्रो इस कॉन्ट्रैक्ट को नहीं पा सका। क्यों? क्योंकि इंडिया का जो ऑफर था काफी ज्यादा था, चाइना के तुलना में काफी ज्यादा था। और आपको पता है कि चाइनीज जो है टेक्निकली सबसे ज्यादा क्वालिफाइड होते हैं, ऐसा लोगों का माना जाता है, भले ही चाइना का माल ज्यादा दिन टिकता नहीं है, बट वो टेक्निकली थोड़े से ज्यादा क्वालिफाइड होते हैं, वो समय पे कोई भी प्रोजेक्ट को पूरा करते हैं, वो टाइम के पंक्चुअल होते हैं, काम को जल्दी स्टार्ट करते हैं। लेकिन इंडिया में ये खराबी है कि इंडियन कोई भी कंपनी हो उससे इतने ज़्यादा लीगल एंटिटीज आते हैं कि वो लोग सही से काम को टाइम पे कंप्लीट नहीं कर सकते, बिडिंग थोड़ा सा ज़्यादा लगाते हैं। इसी कारण से ये जो कॉन्ट्रैक्ट गया है सियालेट में एयरपोर्ट टर्मिनल बनाने का, ये कॉन्ट्रैक्ट चला गया चाइना को। और ये कहना है हमारा ए के अब्दुल मोमेन को, उन्होंने ये रीजन दिया है कि इंडिया का बिडिंग जो था काफी हाई था, काफी ज्यादा था। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि सियालेट में जो एयरपोर्ट टर्मिनल का बिल्डिंग, एयरपोर्ट टर्मिनल को जो बनाने का कॉन्ट्रैक्ट था वो किसको गया, तो आप इसको याद रख सकते हैं बी you see जी यानी कि बीजिंग अर्बन कंस्ट्रक्शन ग्रुप को ये कॉन्ट्रैक्ट गया है।
ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की ओर। ये है फोर्टीन, पेज नंबर फोर्टीन का न्यूज, ये थोड़ा सा इंटरनेशनल न्यूज है। ठीक है, सबसे पहले ये न्यूज देख लेते हैं वियतनाम से related. Vietnam reports first COVID nineteen death. आज तक वियतनाम में एक भी कोरोना से लोगों की मौत नहीं हुई थी, लेकिन अब वहां भी स्टार्ट हो चुका है। और आपको पता ही है अगर एक बार स्टार्ट हो जाता है इस पर ब्रेक लगाना काफी मुश्किल है। इंडिया झेल चुका है इस चीज को। सो वियतनाम में फर्स्ट डेथ हो चुकी है। पेंडेमिक को देखते हुए हांगकांग ने अपने इलेक्शन को डिले कर दिया, पोल्स को डिले कर दिया, पूरे वर्ल्ड ने अपने पोल्स, पोल्स को डिले कर दिया। बस एक साउथ कोरिया कैसे कंडक्ट करा गई पता नहीं। ठीक है, यूएस डिमांड्स, लेकिन साउथ कोरिया ने पोल्स को जो कंडक्ट कराया उसने कितनी ज्यादा सिक्योरिटी रखी, कितनी ज्यादा सुरक्षा के इंतजाम किए थे लोगों के लिए कि सोशल डिस्टेंसिंग हो, मास्क हो, पूरा प्रिवेंशन लेके उन्होंने पोल्स को क्रिएट किया, मतलब कंडक्ट किया था। US demands action over killing of citizen in Pakistan. ये तो भाई पाकिस्तान किसी ना किसी कारण से न्यूज में रहता ही है, और इस बार फिर से एक गलत कारण से न्यूज है। ब्लास्फेमी के कारण एक यूएस सिटीजन को कोर्ट में शॉट कर दिया गया, गोली मार दिया गया पाकिस्तान के अंदर, जबकि यूएस ने पहले ही इस्लामाबाद सरकार से रिक्वेस्ट की थी कि उसके सिक्योरिटी के लिए, सेफ्टी के लिए, बट फिर भी इस्लामाबाद सरकार कुछ नहीं कर पाई और उस आदमी को शॉट कर दिया गया, गोली मार दिया गया। अरे ब्लास्फेमी क्या है? ब्लास्फेमी इसको बोलते हैं, इसको आ, एक बार देख लीजिए, स्पेलिंग इसका देख लीजिए, ब्लास्फेमी, सॉरी ब्लास्फेमी इसका प्रोनाउंसिएशन है, यानी कि होते ईर्ष्या निंदा इसको बोलते हैं। अगर आप वहां जाके वहां के किसी रिलीजियस को, रिलीजियस पर्सन को या फिर वहां के गॉड अल्लाह को अगर आप बुरा करोगे, उसकी ईर्ष्या करोगे, उसकी निंदा करोगे, तो लोग वहां के भड़क जाते हैं। अभी हाल फिलहाल में एक आ, काफी दिनों पहले एक क्रिश्चियन सिटीजन सिटीजन के साथ ऐसा ही हुआ था, काफी प्रॉब्लम हुआ था, काफी मशक्कत के बाद इंटरनेशनल कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा था, तब जाके उसे छोड़ा गया था। इवन उनका जो जो सपोर्ट कर रहे थे लोकल एमपी एमएलए, उन लोगों को भी लोगों के द्वारा मार दिया गया। इतना ज्यादा इस चीज को लेकर वहां के लोगों में रोष रहता है। और अभी फिर से एक यूएस सिटीजन को मारा गया है। Is Trump empowered to delay the election? ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, क्या ट्रंप एम्पावर है इलेक्शन को डिले करने के लिए? तो बिल्कुल नहीं, ये ट्रंप नहीं, ये सिर्फ कांग्रेस कर सकता है, नॉट द प्रेसिडेंट. ये इसका जवाब मिला है। According to the US Constitution, it is Congress, not the president, that decide the timing of the poll. यानी कि प्रेसिडेंट डिसाइड नहीं कर सकता, ये कांग्रेस डिसाइड कर सकता है। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट न्यूज की ओर चलते हैं। सहवाग सरदार इन अवार्ड्स पैनल, यानी कि टाइम आ चुका है अब स्पोर्ट्स अवार्ड को के आ, का भी। अच्छा चलिए एक चीज बताइए कि स्पोर्ट्स में सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा रहता है? अगर नहीं पता है तो आप लोग जान लीजिए, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। भारत रत्न जैसे इंडिया का सबसे बड़ा अवार्ड है, उसी तरह खेल की दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड।
इसके लिए किसको इसको नॉमिनेट किया गया? यूनियन स्पोर्ट्स मिनिस्टर ने नाम दिया है किसका? वीरेंद्र सिंह, वीरेंद्र सहवाग सॉरी, सरदार सिंह, मोनालिसा बरुआ, वी देवराजन, दीपा मल्लिक, इन लोगों का नाम यूनियन स्पोर्ट्स मिनिस्टर के द्वारा सजेस्ट किया गया था। हालांकि इस बार एक्स सॉरी पेंडेमिक के कारण, लॉकडाउन के कारण इसका डेडलाइन को एक्सटेंड किया गया, जिसके कारण काफी ज्यादा एंट्रीज दी गई इस बार। इस बार काफी लोगों ने एंट्रीज दी है। आप देख सकते हैं यहाँ 42 पीपल ने अप्लाई किया है खेल रत्न के लिए, 215 ने अर्जुना अवार्ड के लिए, 81 ने ध्यानचंद अवार्ड के लिए, 137 लोगों ने द्रोणाचार्य अवार्ड में। ये द्रोणाचार्य अवार्ड जो होता है ना, एक कोच को दिया जाता है सबसे बेस्ट कोचिंग एबिलिटीज के कारण, जो कि जिसका परफॉर्मेंस सबसे अच्छा रहा कोचिंग के क्षेत्र में, उसको ये द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है। खेल रत्न अवार्ड तो मैंने आपको बताया है, खेल की दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड है ये। हाँ, और एक अनसर्टेनिटी बता हुआ है कि ये अवार्ड जो दिया जाता है हमेशा राष्ट्रपति भवन में दिया जाता है नेशनल स्पोर्ट्स डे के दिन। और नेशनल स्पोर्ट्स डे कब है हमारा? अगस्त 29 को। और हमारा जो वोकैब का सेशन आता है उसमें हम लोग अब कुछ एक चीज को इंक्लूड कर रहे हैं, जैसे कि डे को इंक्लूड कर रहे हैं, फिर हम लोग मैच द फॉलोइंग को भी इंक्लूड कर रहे हैं। तो इस बार पेंडेमिक के कारण ये अभी होल्ड पे रखा गया है कि अवार्ड फंक्शन कहाँ होने वाला है, ठीक है। चलिए वो सब न्यूज हो गया हमारा the Hindu से। अब the Hindu से हटकर हम लोग न्यूज को डिस्कस करते हैं। PM Modi to address smart India hackathon tomorrow, यानी स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन ये टुमारो यानी कल का न्यूज है, यानी कि आज जो है 4:30 पीएम पे स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन को पीएम मोदी एड्रेस करेंगे। स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। What is Smart India Hackathon? It is a nationwide initiative to provide students with a platform to solve some of the pressing problem we face in our daily lives. यानी कि इसके तहत स्टूडेंट को क्या किया जाता है, स्टूडेंट के सामने एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट दिए जाते हैं कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है जो हम लोग डेली में फेस कर सकते हैं, और उसका सॉल्यूशन खोजना है, उसका उसके लिए थोड़ा सा एक क्रिएटिव सॉल्यूशन आपको प्रदान करना है, और जो सबसे बेस्ट सॉल्यूशन प्रदान करेगा, जिसका सॉल्यूशन सबसे ज्यादा क्रिएटिव रहेगा, उसको प्राइज दिया जाएगा। इसका तीन एडिशन ऑलरेडी हो चुका है, 2017 में, 2018 में और 2019 में, इस बार 2020 में। और पेंडेमिक के कारण जितना चीज भी हो रहा है सब कुछ ऑनलाइन ही हो रहा है, इसलिए पीएम मोदी जो एड्रेस करेंगे इस बार ऑनलाइन ही करेंगे। और यहाँ पे न्यूज की ओर बढ़ते हैं। आज जो है ग्रांड फिनाले भी है, will be organised online by connecting all the participant throughout the nation, यानी कि ग्रैंड फिनाले को भी <clears throat> ऑनलाइन ही किया जाएगा। कैसे? सारे पार्टिसिपेंट्स को ऑनलाइन कनेक्ट किया जाएगा एक दूसरे से। Over 10,000 students will be competing to solve 230, 243 problem statements, यानी कि 243 टोटल प्रॉब्लम स्टेटमेंट है जिसको बना जिसको सॉल्व करने के लिए 10,000 स्टूडेंट अपनी क्रिएटिविटी दिखाएंगे, अपने तरफ से वो लोग प्रयास करेंगे। और ये जो 243 प्रॉब्लम स्टेटमेंट, इसमें 37 जो है सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की तरफ से, 17 स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से, 20 का इंडस्ट्रीज ड्यूरिंग द ऑनलाइन, यानी 20 जो है इंडस्ट्रीज की तरफ से है। और शायद इस जो एड्रेस करेंगे प्राइम मिनिस्टर मोदी, वो आपको new educational national education policy 2020 जो है, न्यू जो एजुकेशनल पॉलिसी आ रही उसके बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि ये अप्रूव जो किया गया यूनियन कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया गया, जिसको चेयर कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर मोदी। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 किसके द्वारा अप्रूव किया गया और उसके चेयरमैन कौन थे, <clears throat> तो ये यूनियन कैबिनेट के द्वारा अप्रूव किया गया, जिसको चेयर कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। चलिए हम लोगों ने देख लिया स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन क्या होता है। <clears throat> अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए कुछ और चीज देखते हैं, जैसे कि central government to fund one twelve hundred and twelve startup to promote agri farms, यानी एग्री फार्म्स को प्रमोट करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट 112 स्टार्टअप को फंडिंग देगी। और ये फंडिंग किसके तहत दिया जाएगा? राष्ट्रीय कृषि विकास योजना। इसके अंदर एक सब स्कीम है innovation and agri internship development programme, ये जो है लॉन्च किया गया था राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत। उसी के तहत जो 112 स्टार्टअप को प्रमोट किया जाएगा और इस प्रमोट करने के लिए जो फंड लगेगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से फंड दिया जाएगा। और ये किस किस फील्ड में दिया जाएगा, मतलब ये स्टार्टअप होना चाहिए आपका एग्रो प्रोसेसिंग के फील्ड में, food technology and value addition के फील्ड में, यानी कि फूड इंडस्ट्री को सरकार बढ़ावा देना चाह रही है, यानी कि स्टार्टअप को प्रमोट करना चाह रही है। चलिए थोड़ा सा इसमें से आपको बैकग्राउंड से क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के बारे में पूछा जा सकता है। देखते हैं कि राष्ट्रीय कृषि विकास योजना क्या है। It is a special additional central assistance scheme, यानी कि पूरा ये सेंट्रली सेंट्रल स्कीम नहीं है, ये क्या है, सेंट्रल असिस्टेंस स्कीम है, यानी सेंटर की तरफ से स्टेट को कुछ पैसे दिए जाएंगे, कुछ शेयर दिया जाएगा, वो शेयर अलग अलग स्टेट का अलग अलग चीजों पे डिपेंड करता है। इसको लॉन्च किया गया था 2007 में, जिसके कारण इसका जो टारगेट रखा गया था 4% annual growth in the agriculture sector during the eleventh plan, eleventh five year plan में टारगेट रखा गया था कि 4% का एनुअल ग्रोथ होना चाहिए, किसमें, एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट में। इसमें क्या किया जाएगा, स्टेट को इंसेंटिव दिए जाएंगे गवर्नमेंट की ओर से, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से। चलिए यहाँ पे एक वर्ड आता है, एक होता है सेंट्रल सेक्टर स्कीम और एक होता है सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम।
इस दोनों के बीच क्या डिफरेंस है, इस दो वर्ड में क्या डिफरेंस? सेंट्रल सेक्टर स्कीम कहने का मतलब है हंड्रेड परसेंट फंडिंग जो है सेंटर की ओर दिया जाएगा, केंद्र के द्वारा दिया जाएगा। लेकिन सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम कहने का मतलब है इसमें सरकार जो है, सेंटर जो है, केंद्र सरकार कुछ एक परसेंट शेयर देगी, बाकी शेयर जो है आपका लोकल गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का रहेगा, उसको बोलते हैं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। और सेंट्रल सेक्टर स्कीम में हंड्रेड परसेंट शेयर जो रहेगा सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा। चलिए राष्ट्रीय कृषि विकास योजना का कुछ एक ऑब्जेक्टिव देख देख लेते हैं। ये आपका UPSC के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन UPSC में पूछे जा सकते हैं। क्या कहते हैं, इनसे इंसेंटिवाइज द स्टेट, जिसके कारण स्टेट को वो लोग इंसेंटिव प्रदान करेंगे केंद्र सरकार, जिसके कारण वो बढ़ा सके पब्लिक इन्वेस्टमेंट किसमें, एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर में, यानी कि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में। कुछ एक और है, फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान कर सके स्टेट में, जिसके कारण वो लोग अच्छे तरीके से प्लान कर सके, एग्जीक्यूट कर सके एग्रीकल्चर एंड एलाइड सेक्टर को। प्रिपरेशन ऑफ एग्रीकल्चर प्लान अच्छे तरीके से हो सके, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो सके, एग्रो कंडीशन में सुधार ला सके, टेक्नोलॉजी को अवेलेबल कराया जा सके, नेचुरल रिसोर्स को अवेलेबल कराया जा सके, ये सब हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है। आप लोग देख सकते हैं maximise return to the farmer in agriculture, लोगों के इनकम को डबल करने का जो गवर्नमेंट का हमारा प्लान है वो भी इसके द्वारा समझा जा सकता है कि राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के तहत फार्मर के इनकम को भी बढ़ाया जा सके, मैक्सिमाइज किया जा सके। आप लोग इसको एक बार रीडिंग मार लेना, देख लेना, रटने की कोई जरूरत नहीं है, बस एक बार आप देख लोगे तो काफी हद तक दिमाग में आ जाएगा। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट न्यूज की ओर, जो कि हमारा fifteen finance commission H L E G on agriculture export submits report. अभी एच एल ई जी क्या है? ये होता है high level group on agriculture. ये किसके द्वारा सेट किया गया है? फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन द्वारा सेट किया गया था एच एल ई जी। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एच एल ई जी किसके द्वारा सेट किया गया था? फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के द्वारा। और ये फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के हेड कौन है, कोई बता सकते हैं? मतलब कि चेयरमैन कौन है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के? तो ये फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन हैं एन के सिंह। ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, काफी एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए ये क्या है, इन्होंने क्या सबमिट किया? इन्होंने एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट सबमिट रिपोर्ट, यानी कि एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट से रिलेटेड रिपोर्ट को सबमिट किया। एच एल ई जी को क्यों सेट किया गया था, क्यों इसको बनाया गया था, इसको क्यों कमिटेड किया गया था, वो देखते हैं। चलिए सेकंड पैराग्राफ में इसका आंसर मिल रहा है हमारा। The HLAG was set up to recommend measurable performance insensitive incentives for state to encourage agriculture export, यानी कि इंपोर्ट को बढ़ावा ना दे के एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट को बढ़ावा दें।
And to promote crops to enable high import substitution, और उस क्रॉप को, उस अनाज की खेती को बढ़ावा दें जिसके कारण इंपोर्ट जो है हमारा सब्सटीट्यूट हो सके, यानी कि जिस चीज का हम ज्यादा इंपोर्ट करते हैं उस क्रॉप को हम लोग बढ़ावा दें जिसके कारण हम लोग की डिपेंडेंसी जो है इंपोर्ट पे वो कम हो सके। तो एग्जाम के पैटर्न से आपको क्या इंपॉर्टेंट है, सबसे पहला तो इंपॉर्टेंट है एचएलईजी किसके द्वारा सेट किया गया, एचएलईजी का फुल फॉर्म क्या है, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन है, ये सब क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट। और इन्होंने जो रिपोर्ट सबमिट किया वो रिपोर्ट किस चीज से रिलेटेड है, जो आपको पता है किससे रिलेटेड है, टू एनकरेज एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स, यानी इंपोर्ट पे अपनी डिपेंडेंसी कम करने को लेकर और हम लोग एक्सपोर्ट ज्यादा कर सकें, उससे रिलेटेड है ये हमारा एचएलईजी कमेटी, यानी कि the high level group on agriculture exports. ये नाम ही काफी कुछ बता देता है। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं। Khadi and village industries commission signs MOU to supply mustard oil to ITBP, यानी आईटीबीपी को Khadi and village industries mustard oil supply करेगी और इसके लिए इन दोनों के बीच एमओयू साइन हुआ है। ये आईटीबीपी क्या है, कोई बता सकते हैं? चलिए नहीं बता सकते, मैं हूं अभी बताने के लिए। इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस, ये हमारा ITBP. Indo Tibetan border police कहाँ पे रहती है? ये जो करती है गार्डिंग ड्यूटी करती है, कहाँ पे करती है? इंडिया चाइना बॉर्डर, कहाँ से लेके कहाँ तक? From the Karakoram pass in Ladakh से लेके दीफू पास इन अरुणाचल प्रदेश, इनके बीच इंडिया और चाइना का जितना भी बॉर्डर है सबको गार्ड करती है हमारा इंडियन तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। ये थोड़ा सा बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन है, आप लोगों को रखना चाहिए। इन लोगों ने क्या किया, खादी एंड विलेज इंडस्ट्री के साथ एक एमओयू साइन किया। एमओयू का होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया, जिसके तहत केवीआईसी जो है मस्टर्ड ऑयल सप्लाई करेगी आईटीबीपी को, इंडो टिबेटियन बॉर्डर पुलिस को मस्टर्ड ऑयल सप्लाई करेगी। चलिए थोड़ा सा और कुछ देखने लायक है तो ये क्या है, mister Amit Shah also made it mandatory to sell only swadeshi product through CAPF canteen across India, यानी कि सीएपीएफ का सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के जितने भी कैंटीन रहेंगे वो सिर्फ स्वदेशी प्रोडक्ट को बेचेंगे, यानी कि स्वदेशी चीज पर अब ज्यादा ध्यान दिया जाएगा, विदेशी चीजों को कम किया जाएगा। सो जितने भी कैंटीन है ऑल अक्रॉस इंडिया वो स्वदेशी प्रोडक्ट पे ज्यादा ध्यान देंगे, वो सिर्फ स्वदेशी प्रोडक्ट को ही बेचेंगे। और ये मैंडेटरी किया गया किसके द्वारा, अमित शाह के द्वारा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि किसने इसे मैंडेटरी बनाया कि अब सिर्फ स्वदेशी प्रोडक्ट को बेचा जाए। और ये क्वेश्चन आपको ट्रू फॉल्स के रूप में भी पूछा जा सकता है, क्या यह मैंडेटरी है कि सिर्फ स्वदेशी प्रोडक्ट को ही हम लोग बेचें? तो आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उस हिसाब से इसको आप तैयारी कर सकते हैं, उस हिसाब से क्वेश्चन की तैयारी कर सकते हैं। और ये Khadi and village industries commission अब क्या क्या सप्लाई कर रही है, हनी, पिकल्स, एडिबल ऑयल्स, अगरबत्ती, पापड़, अमला कैंडी, कॉटन ऑयल्स।
to CAPF canteen, यानी कि सीएपीएफ कैंटीन में ये केवीआईसी जो है इतने सारे प्रोडक्ट को सप्लाई कर रही है। चलिए हमने बात किया था आईटीबीपी के बारे में, Indian Indo Tibetan border police. ये क्या करते हैं, इंडिया और चाइना के बीच के बॉर्डर को गार्ड करती। इंडिया और चाइना का जो बॉर्डर है हमारा तीन पार्ट में बांटा हुआ है। एक को बोलते हैं western sector, central sector, eastern sector. क्योंकि अभी इंडिया चाइना के बीच काफी माहौल जो है गर्म है, इसलिए उसी को लेकर ये थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन है, आप लोग थोड़ा सा इसको ध्यान में रखेंगे कि हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछा जा सके। वेस्टर्न सेक्टर मेरा 1570 किलोमीटर तक फैला हुआ है, सेंट्रल सेक्टर 545 किलोमीटर तक, एंड ईस्टर्न सेक्टर फैला हुआ है मेरा 1325 किलोमीटर तक। भूटान को एक्सक्लूड करके, इंक्लूड ना कर लीजिएगा भूटान को, भूटान को एक्सक्लूड करके, यानी कि टोटल अगर जोड़ा जाए तो आपका 1570, 545, 1325 इतने किलोमीटर तक हमारा बाउंड्री या बॉर्डर शेयर होता है चाइना के साथ। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। एक और न्यूज देख लेते हैं, ये शायद हमारा प्रोबेबली सेकंड लास्ट न्यूज है। ADB, Asian Development Bank, signed dollar two hundred million financing deal with Reliance for power plant in Bangladesh. यानी कि रिलायंस पावर प्लांट, रिलायंस जो है बांग्लादेश में पावर प्लांट बनाने वाली है, जिसका फंडिंग कहां से मिला उसको, एडीबी से मिला। कितने का, 200 मिलियन डॉलर का। ये क्वेश्चन आपसे काफी इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है कि रिलायंस जो पावर प्लांट बांग्लादेश में बना रही है उसका फंडिंग उसे कहां से मिला, किसके द्वारा मिला, तो एडीबी के द्वारा। दूसरा क्वेश्चन, एडीबी ने किसके साथ मिलकर बांग्लादेश में पावर प्लांट की को बनाने की घोषणा की, रिलायंस के साथ मिलकर फाइनेंसिंग डील कितने की, 200 मिलियन का। और वो जो पावर प्लांट बनाएगा उसका ऑपरेशनल पावर कितना होगा, 718 मेगावाट, इतना का पावर होगा उसका, पावर इतना जनरेट करेगा वो, ठीक है। इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक, दिमाग में रखिएगा कि कौन किसके साथ एम, जैसे अभी प्रीवियस में हम लोगों ने बताया था केवीआईसी का एमयू साइन हुआ है किसके साथ, आईटीबीपी के साथ। इसी उसी तरह यहाँ एडीबी साइन किया है फाइनेंसिंग डील किसके साथ, रिलायंस के साथ। क्यों किया है, बांग्लादेश में पावर प्लांट खोजने का। और उस पावर प्लांट का आउटपुट पावर कितना होगा, ऑपरेट, ऑपरेशनल पावर होगा 718 मेगावाट, मेगावाट, यानी कि इतना पावर पे वो ऑपरेट करेगा। चलिए, और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं दिख रहा है। और हाँ, ये plant is propose to be located on land allotted by Bangladesh power development board in मेघना घाट। ये लोकेशन याद रख सकते हैं, उतना ज्यादा रेलेवेंट नहीं है, बट फिर भी SSC में ये पूछा जा सकता है। मेघना घाट, नारायणगंज डिस्ट्रिक्ट नियर ढाका, ढाका के आसपास, या सिर्फ आप ढाका भी याद रखोगे तो ये काम चल जाएगा।
चलिए देख लेते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स। तीन खेलो इंडिया यूथ गेम्स ऑलरेडी हो चुके हैं, तो फोर्थ है, तो फोर्थ को होस्ट कौन करेगा? हरियाणा करेगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकता है, who is going to host the fourth Khelo India youth games, या फिर 2021 will host the fourth India, how which edition of Khelo India youth games, तो फोर्थ एडिशन। ये सब क्वेश्चन आपको याद रखना चाहिए। ये सब क्वेश्चन अगर याद रहेगा तो काफी आंसर के क्वेश्चन के आंसर आप लोग अच्छी तरीके से दे सकते हैं। तो ये बस इतना इंपॉर्टेंट है कि कहाँ पे हो रहा है, हरियाणा पे हो रहा है, कौन सा एडिशन हो रहा है, फोर्थ एडिशन हो रहा है, कब होगा, ये जनवरी फरवरी के टाइम पे ही हर साल होता है, यानी कि 2021 में होगा। तो चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स क्या है। इसको पहले बोला जाता था खेलो इंडिया स्कूल गेम्स, बस इसका नाम चेंज कर दिया गया खेलो इंडिया यूथ गेम्स से। ये हर साल होता है जनवरी और फरवरी में, जैसा कि मैंने आपको बताया। ये national level multi disciplinary grass root games होता है। ये दो कैटेगरीज में होता है, एक होता है अंडर 17 ईयर्स स्कूल और अंडर 21 कॉलेज स्टूडेंट के बीच में। अभी तक इसके इतिहास पे थोड़ा सा नजर डाल लेते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स का। सबसे फर्स्ट हुआ था 2018 में, कहाँ हुआ था? दिल्ली में। विनर कौन थी? हरियाणा। सेकंड देखते हैं 2019 में कहाँ हुई? पुणे महाराष्ट्र में। विनर कौन थी? फर्स्ट टीम कौन थी? महाराष्ट्र। थर्ड देखते हैं 2020 में कहाँ हुई थी? गुवाहाटी असम में। विनर कौन थी? महाराष्ट्र। यानी दो बार विनर कौन रह चुकी है? महाराष्ट्र रह चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं first team, second team, third team. और अब जो होने वाली है फोर्थ नंबर की 2021 में कहाँ होगी वो? यहाँ देखिए मैंने बताया है हरियाणा में, ये भी डाल दीजिए हरियाणा। डेट अभी फाइनल नहीं है, विनर तो खेला के बाद ही हमें पता चलेगा। सो आई होप कि आपको lecture पसंद आया हो। अगर lecture पसंद आ रहा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। काफ़ी मेहनत लग रहा है इस lecture को तैयार करने में, क्यों? क्योंकि मैं एक जगह से न्यूज़ को कलेक्ट नहीं कर रहा हूँ, काफ़ी जगहों से न्यूज़ को कलेक्ट किया जा रहा है और उसको कलेक्ट करके आप लोगों के पास एक रूप में मैं ला रहा हूँ, जो कि आप लोग एक जगह पढ़ना स्टार्ट करें तो सारे न्यूज़ को कंप्लीट करें और ये रेगुलर चलता रहेगा, बट आपका सपोर्ट चाहिए हमें। सो आई होप कि आप लोग सपोर्ट करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और लोगों तक शेयर करेंगे। जितने भी लोगों के साथ आप शेयर कर सको इस कंटेंट को आप शेयर करो और हमें सपोर्ट करो, जो कि हम ऐसे ही कंटेंट्स लेते हैं। जल्दी हम लोग एडिटोरियल एनालिसिस भी स्टार्ट करेंगे, बट उसके लिए आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर काउंट को बढ़ाना होगा। सो, मिलते हैं फिर से कल, फिर से हम लोग नेक्स्ट lecture में। और इसके ठीक बाद हमारा वोकैब का भी lecture आएगा, जिसमें हम लोग वर्ड को मीनिंग को डिस्कस करेंगे, वोकैब को डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट डे को डिस्कस करेंगे। So thank you guys, thank you once again. मिलते हैं कल फिर हम लोग नेक्स्ट lecture.